मित्रों मैं सौरब सर्मो और आप देख रहे हैं आरजी नीज, आरजी नीज में आपका स्वागत है उत्तपरदेश जिला बरेली में युवा फाउंडेशन ने लॉकडाउन में बित्रत की खास सामिगी आपको बता चलें कि युवा फाउंडेशन के अद्धिश पबन मिस्रा के नेतरत में जवरत मंदो को खाने के समान के पैकेट बित्रण किये गाए हैं उन्होंने का कि आरजी से की प्रेना से युवा फाउंडेशन जिस दिन से लॉकडाउन हुआ है उस दिन से जवरत मंदो को खाने के समान का बित्रण कर रही है कुरणा वारस के संक्रण की समाप्ती तक की एक कार्कम जारी रखा जाएगा उन्होंने परधान मंतरी मोदी के हादों की मजबूत करने और देश को कुरण मुक्त करने का आवान किया और उन्होंने कहा कि ये हम लोग देश के काम आ सकें उतना ही काम है देश के लिए हम लोग हमेशा समिर पे थे ये वित्रण सामगरी का तेश तारीक से जब से आधर्णी प्रदानमंतरी नजन्द मोदी जी ने आवान किया है कि अपने घरों में रहें उस दिन से हम लोग बरेली शहर के विविन विविन एरियाओं में प्रती दिन 500 पैकेट का वित्रण हम लोग कर रहे हैं आगे की क्या त्यारी यही है इश्वर के किरपा से जल्दी से करोना मुक्त हो मेरा बरेली मेरा भारत और उसी दिन हम लोग शान्त होंगे उससे पहले युवा फाउंडेशन शान्त होने वाली नहीं इसमें आलू है इसमें दाल है इसमें चाबल है इसमें आटा है इसमें नमक है ये हम लोग बितृत कर रहे हैं तेज तारिक से और आज तक कि इन पात्रों को पहले से ही चिन्यत कर लेते हैं? जी, हम लोग अपने जो וलिंटियोंस हैं, उन וलिंटियोंस की माध्याstate हम से पहले जिस एलाखे में हमको जाना होता है, उस से दो-तीन दिन पहले हम लोग चिन्यट कऱा लेते हैं क्योंकि जैसे आज हम लोग यहां कहड़े हैं यहां 5000 कि आवाधी है इस एरिया में लेकिन 5000 कि आवाधी में हम देख लेते हैं कौन पाधर है जिसके घर में चूला नहीं जला है जो भू का होने की कगार पै है हम लोग उसको चिन्नित करके यह सामगरी का बित्रण परडे करते हैं यह यह सामान जो बित्रण किया जा रहा है यह किसके सोजनने से है यह यह यूबा फांडेशन के सोजनने से है